गुद नियूज गुद नियूज गुद नियूज एलेक्ट्रिक स्कूटर लेने वाले के लिए काफी नियूज और काफी गुद नियूज देखने को मिले है जो की सिधा सिधा 40% परसेंटेज प्राइस ड्रॉप देखने को मिलने वाले है अल्रेडी एलेक्ट्रिक स्कूटर की प्राइज ड्रॉप है फिर भी आगे जाकर क्या सीम रहेगा वो हम इस वीडियो में बात करने वाले और कुछ दिन पहले हमने फेम 3 की नई सबसीडिय के बारे में बात किया था कि यार 1st एपरिल 2024 से नए नियम लागू होने वाले नए प्राइज चालो होने वाली है लेकि से कम प्राइज वाली ओला की एलेक्टरिक स्कूटर अभी 85,000 रुपीज में मिल रही है आफ्टर लेस करके फेम 2 की सबसीडिय और भी 40 परसेंटेज हम लेस करते है जो की 34,000 रुपीज आता है मतलब ओला की सबसे सस्ती एलेक्टरिक स्कूटर 51,000 रुपीज में देखने को मिली है प्राइसिंग में क्योंकि इंडिया में सबसे बड़ा प्रॉब्लेम तो यही है कि एलेक्टरिक स्कूटर की बैटरी के कॉस्ट सबसे ज़्यादा होती है अधर कंट्री से और फेम 3 की नई प्राइज एक एप्रिल 2024 से शुरू होने वाली है तो चलिए इसके उपर मिलने वाली है वीडियो काफी इंट्रेस्टिंग होने वाली है जो सच है वो आपको आपर इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो देखो यार दोस्तो सबसे पहले रियल में जो अपडेट है वो यही है कि यार इलेक्टरिक स्कूटर में जो सबसेड़ी मिल रही है वो मतलब सीधा सीधा आपको फेम 2 की जो सबसीडी है उसमें इन्होंने डिसकाउंट दिया है लेकिन फेम 3 की जो सबसीडी आएगी एक एप्रिल 2024 से उसमें प्राइस बढ़ेगी या इससे कम होगी वो अभी किसी भी कमपनी ने नहीं बताया है आप मेरे को नाम बताओ किया और क प्राइस कम हुए 40-50% प्राइसिंग में लेस देखने को मिला है लेकिन गवर्मेंट एक तरब क्या करने वाली है कि जैसे की एक एप्रिल शुरू होगा फेम 3 की नई सबसीडी की रूलस इनके चालो होगे कि यार कितने किलिवाट पर कितनी सबसीडी मिलेगी और ज्यादा मिला कर एक जगा पर ही प्राइस आने वाली है फेम 2 31 मार्च को एंड होगी फेम 3 एक एप्रिल से शुरू होगी 100% ली सबसीडी तो आपको कम ही देखने को मिलेगी और इंडिया की गवर्मेंट इतनी भी जो है दिलकुछ नहीं करती एक जगा पर सबसीडी भी ज्यादा द करते हैं तो क्या 51,000 में ओला की इलेक्टरिक स्कूटर की प्राइस होना पॉसिबल ही नहीं है और इंडियान मार्केट में सबसे ज़्यादा सेल जो इसी साल में देखने को मिला है अगर प्राइसिंग में कंजूसी करता है गवर्मेंट तो 100% ली EV सेल जो है काफी ड्रॉप प्राइसिंग कम होने वाली है अगर आप EV लेने का प्लानिंग कर रहे हो तो यही टाइम है दोस्तो आपको इसी टाइम पर एलेक्टरिक स्कूटर लेना चाहिए जिसे मैंने वीडियो में बताया कि 1 एप्रिल 2024 से शॉकिंग प्राइस जो है बढ़ने ही वाली है नहीं तो पेले थी उतनी प्राइस आपको देखने को मिल सकती है इससे कम तो कुछ देखने को नहीं मिलने वाला अगर आपका प्लैनिंग है यह वी लेने का तो ज़रू से ज़रूर अभी ट्राइक करना और काफी मेंने से गाइस रियल में जो निउस है रियल में जो सबसीडियो होन झाल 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 झाल